जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। अमूमन बहुत हाथों में ऐसा होता है कि जहां ये शुक्र क्षेत्र है और मंगल क्षेत्र है, ये बहुत संकुचित सा होता है, छोटा होता है या इसमें बहुत ज़्यादा रेखाएं होती हैं। ये धन हानि, समृद्धि ना मिल पाना, मान सम्मान की कमी, अनेकों प्रकार की कमियां छोड़ता है ऐसा हाथ। इसके बारे में हम आपको कुछ बताने वाले हैं। हो सकता है आपकी समृद्धि रुकी हुई है, आपकी हथेली में इस प्रकार के कुछ चिन्ह हों जो अभी हम आपको बताएंगे। आज का हम पहले पंचांग देख लेते हैं। 19 अप्रैल सन 2022, दिन मंगलवार, बैसाख का महीना, कृष्ण पक्ष, संवत 2079, तिथि तृतीया, नक्षत्र अनुराधा, राहु काल 3 से 4:30, दिशा शूल उत्तर दिशा। बहुत लोगों के यहाँ बहुत गहरा गड्ढा सा होगा। ये अंगूठे को, चाहे वो हम सीधे हाथ की बात करें या हम उल्टे हाथ की बात करें, राइट या राइट या लेफ्ट, किसी की भी हम बात करें, अगर बहुत गहरा यहाँ गड्ढा सा है तो आप माने ना माने ऐसे व्यक्ति उदर के रोगी, पेट के रोगी, और धन संचय नहीं हो पाएगा और धन बहुत बड़ी मात्रा में आ भी नहीं पाएगा। ये हाथ की पहचान होती है। इसी के साथ साथ आइए नीचे की तरफ सबसे बड़ा हमारे हथेली में जो पर्वत होता है, यानी कि ग्रह होता है, वो शुक्र होता है। यानी कि शुक्र का जो एरिया है ना, व्यास एरिया जो है, वो सबसे ज़्यादा होता है। बाकी सभी ग्रहों का छोटा-छोटा होता है, जैसे सूर्य है, शनि है, बृहस्पति है, बुध है, चंद्र है। चंद्र के ऊपर भी मंगल होता है, मंगल दो जगह होता है। अब शुक्र क्षेत्रफल में हमारी हथेली में सबसे बड़ा होता है। शुक्र के साथ ऊपर की तरफ ये नीचे शुक्र है, ऊपर थोड़ा सा मंगल है। ये शुक्र आ गया, ये मंगल आ गया, ठीक है। अब शुक्र और मंगल के दोनों ही क्षेत्रों पर किसी के तिर्यक रेखाएं बहुत सारी बनी हों, आड़ी तिरछी रेखाएं, पतली पतली महीन महीन, ऐसे देखें तो ऐसे लगे बहुत सारी रेखाएं आपस में ग्रिल बनी हुई है, जाली बनी हुई है, और हाथ में वो एरिया बिल्कुल ब्लैकिश सा नजर आए या धसा हुआ नजर आए, कमजोर सा नजर आए, तो आप माने ना माने नुकसान होगा। धन समृद्धि संपदा से वो व्यक्ति अक्सर वंचित रहेगा, या आ भी गई तो वो किसी न किसी बहाने चली जाएगी।
बहुत सारे ऐसे कार्य हैं, भूमि, ज़मीन, जायदाद जो मंगल देखते हैं, आपकी वीरता, आपकी बहुत लोग आपसे शत्रुता कर लेते हैं, मंगल अच्छे हैं तो आपकी पराजय नहीं होगी। शुक्र शान शौकत, आपका नाम, आपका रहन सहन तरीका एक अच्छा सा तरीका, क्या ना, आपका लाइफ स्टैंडर्ड, बहुत सारी चीज़ों को शुक्र गिरा देंगे अगर आपके बेकार होंगे। मतलब हालांकि कोई ग्रह ऐसा नहीं करता, लेकिन अगर शुक्र कमज़ोर होंगे तो ऐसा होगा, ये समझ लें आप। जो गोल्ड का काम करते हैं, कपड़े का काम करते हैं, ब्यूटी से संबंधित कोई कार्य करते हैं, मॉडलिंग से संबंधित करते हैं, फिल्मों से संबंधित कार्य करते हैं, यदि शुक्र पर इस प्रकार के निशान हैं तो कामयाबी में देर लगेगी या नुकसान होगा, या जितना आप मेहनत कर रहे हैं उतनी आपको लाभ नहीं होगा। जो लोग प्रॉपर्टी से संबंधित काम करते हैं, कंस्ट्रक्शन से संबंधित कार्य करते हैं, लाल कोई कार्य करते हैं, पेट्रोलियम से संबंधित कोई कार्य करते हैं, अग्नि से संबंधित कोई कार्य करते हैं, कोई रेस्टोरेंट, ढाबा, ईंट भट्टा, बहुत सारे ऐसे कार्य हैं, तो यदि मंगल पर ऐसा होगा नुकसान की मात्रा बढ़ेगी। इसलिए देखो, यहाँ मैं यही कहूँगा कि किसी मर्मज्ञ को एक बार अपना हाथ दिखा लें, ताकि वो क्या उपाय आपको देते हैं उन उपायों को करें तो आपकी ये समस्या ईश्वर कृपा से दूर हो जाएगी। क्योंकि बहुत लोगों के पास जन्मपत्रियां बनी नहीं होती हैं, समय में किसी के कन्फ्यूज़न होता है, तो सबसे अच्छा तरीका हाथ की रेखाएं दिखा लो और जो आपको वो मंत्र दें, दान दें, उपाय दें, वो करो। मोटी सी भाषा में अगर हम अपनी बात करें तो हम तो यही कह सकते हैं शुक्र मंगल कमजोर है तो इनके विशेष उपाय कर लेने चाहिए। लेकिन मैं राय दूंगा कि कई बार मंगल कमजोर ना हो, केवल शुक्र कमजोर हो, या शुक्र पर राहु की दृष्टि हो, या केवल शुक्र अच्छा है और मंगल कमजोर है, मंगल पर राहु की दृष्टि, क्योंकि राहु भी इसके बिल्कुल पास में ही ऊपर की तरफ राहु होते हैं। तो इस स्थिति में एक मतलब अच्छे तरीके से अपने हाथ को दिखाने के तरीके से और अपनी समस्या जो भी है उसको हम अच्छे से सुलझा सकें, उसके लिए बेहतर रहता है कि आप किसी विद्वान व्यक्ति को अपना हाथ दिखा लें और या जन्म पत्रिका अच्छे से दिखा लें, उसमें भी सेम बात आएगी। अगर हथेली में शुक्र मंगल कमजोर हैं तो आपकी कुंडली में भी ऐसा ही होगा। ठीक है, तो आइए, अब मैंने आज ये आपको बता दिया है। आइए साधकों, समय हो चला आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में हम जुड़ते हैं बाबा हनुमान जी से।
ॐ अतुलितबलधामं हेमशैलावदेयं धनुजवनकृशानु ज्ञानिनामग्रगण्यं सकलगुण।
निधानं वानराणामधीशं रघुपतिप्रियभक्तं वातजातं नमामि। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे श्रीरघुनाथनाथाय सीताया पतये नमः। श्री हनुमंताय नमः।
कवच बना लें, ध्यान करें, बाबा हनुमान जी का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधको, ये जीवन है, इसमें दुख तकलीफें सबके जीवन में आती हैं, लेकिन ज्योतिष एक ऐसी विद्या है और ज्योतिष विद्या में आप बहुत अच्छे से अपने आप को लाभ लेकर के कामयाब बना सकते हो इस माध्यम से। ये विद्या किसी विशेष व्यक्ति के लिए नहीं है, किसी विशेष जाति के लिए नहीं है, ये एक विद्या है, इस विद्या से कोई भी लाभ उठा सकता है। ठीक है, अब जैसे पैथोलॉजी लैब होती है, अब वहाँ कोई विशेष जाति की तो बात नहीं है, कोई भी जाए अपना टेस्ट कराए, टेस्ट में जो समस्याएं हैं वो फिर डॉक्टर साहब दूर करते हैं। ऐसे ही कोई भी व्यक्ति अपना हाथ दिखाए या अपनी कुंडली दिखाए, अब उसमें जो चीज़ें नकारात्मक आ रही हैं उनका उपाय करके सकारात्मक स्थिति को उत्पन्न किया जा सकता है। बहुत लोग मान लेते हैं ना केवल ये तो पंडित जी के लिए है, ऐसा है। नहीं साहब, ये स्वतंत्र विद्या है, ये प्राचीन विद्या है, इससे कोई भी लाभ उठा सकता है। इससे किसी जाति का मतलब नहीं है। आप कोई भी जो समस्याओं से घिरा व्यक्ति हो वो अपने इस प्रकार से कुंडली या हाथ दिखा करके लाभ ले सकता है। और विश्वास आपको होना चाहिए। जीवन है, जीवन कई बार बहुत बुरी तरह से किसी दोराहे पर फंस जाता है। कई बार हम लंबे समय तक समस्याओं में जीवन जीते रहते हैं, घुट घुट के रोते रहते हैं। उससे बेटर है एक बार किसी अच्छे व्यक्ति को मिल करके या किसी भी माध्यम से उनसे सलाह मशवरा लें और अपनी समस्याओं से आप लोग बाहर निकल सकते हैं। जिन जिन साधकों की जन्म पत्रिकाएं, बच्चों की जन्म पत्रिकाएं हमारे संस्थान में बनने को आई हुई हैं, तो कुछ की भेज चुके हैं, कुछ रह गई हैं, तो वो धैर्य रखें, सबको मिलेंगी, आ जाएंगी। और जिनके रुद्राक्ष या विशेष प्रकार के यंत्र थे वो भी हम शीघ्र से शीघ्र भेजने का प्रयास कर रहे हैं। अभी व्यक्तिगत रूप से हम दिल्ली में नहीं मिल रहे हैं, अभी टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट के माध्यम से ही हम समस्याओं या अपना जो भी आपको हम परामर्श देते हैं वो दे रहे हैं। तो आप देश विदेश में कहीं भी रहते रहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट हमसे ले सकते हैं। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
आपने एक भावना पैदा करने के लिए एक उपाय बताया था, महासरस्वती कवच।
जी। हम्म, जी जी।
तो सर वैसे क्योंकि मेरे छोटे बच्चे बड़े हैं तो आज के युग में शायद बहुत मुश्किल है उनको संभालना,
जी। जी जी जी।
लेकिन मैंने वो कवच जब से शुरू किया, आपने जिस तरह बताया उसी तरह मैंने किया और आज मेरे परिवार में वास्तव में ही मैं दिल से मैं बहुत शांत हूँ।
जी।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
विश्वे देवा।